यार एक मुसीबत आ गी है क्या बताई यार हमारा तॉत दिमागी खराब हो गया मिरा इस तो इसलिए धिमाग क्राब यह दमाग कर भूग हो से लेकिन अभी तो यह हटता ही नहीं है पहले प्रब्लेम होता था कि कीबोर्ड कि जिगा ही खुल जाता था लेकिन अब पता नहीं क्या problem हो गया, यह हटता ही नहीं है, खेर आपका यह problem हो या कुछ भी आपका keyboard नहीं खुल रहा है, और आपको यह problem हमें साथ दिख रहा है, तो आज के बाद आपको टेंसल लेने के जोड़त नहीं है, मैंने आपको details आपको बताया है, कैसे इस problem को आप ठीक कर सकते हैं, मतलब यह keyboard वाला issue, तो आसान ट्रिक है, तो चलिए, ट्रिक क्योर चलते हैं, लेकिन यार देखो, जो भी फोन चला रहे हो न, उसके बारे में comment में बता देना, वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, और घंती बटन दबा के all प mobile keyword नहीं खुल रहा, खुल रहा या नहीं open हो रहा, यह लिख दोगे न, तो और लोग जो आएंगे, उसको भी यार वीडियो मिल जाएगा, ठीक है, यह देखो, वीडियो शेयर कर दोगे, तो और लोग जानोगे, चलो है, मैंने यार बहुत बोल दिया, अब इसको solve करते है यह कैसे खतम होगा, अभी देखो, यार, keyword मैंने खुला, इस phone में, keyword आ गया, इसमें ऐसा नहीं है, मेरा दिमाग खड़ा भो गया, और यहाँ भी क्लिक करो, तो कुछ नहीं, वैसे यह अंदर चला जाता है, समझी नहीं आता है, क्या करें, नहीं करें, और इसको, अरे यार हो जाओ, कभी-कभी तो यह बैक भी नहीं होता है, हाँ, अभी सेटिंग में चलो सबसे पहले तो, ओ यार, मड़ देंगे, हाँ, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सेटिंग में आओ, उपर से स्क्रॉल करके, सेटिंग में चले जाओ, धियान से दिखो, पूरा वीडिय नीचे आजाओ, गिदर है, यहाँ पे मिल जागा, एडिसनल सेटिंग, अब, सैमसंंक का फोन है, यह दो है, सैमसंग का मुबाइल है, तो इसमें, यह नहीं है, ऐडिस नई के आटिंग में रहे है, इसमें जंडरे इसमें जमेंसे, कीबोड यहां मिल गया, लेकिन यहाँ एडिशनल सेटिंग में है इसके अंदर आपको जाना है फिर लेंग्वेज मिलेगा या तो दूसरा उपाय है यहीं जाने का मैं दूसरा उपाय बताता हूं क्योंकि सब कंपनी के मुवाइल अलग-अलग होते हैं कुछ लोग बोले अरे यार यह तू सर्च ही नहीं होगा नह कि और जाओ ना तो हां यह देख लो मैंने कीबोर्ड ठीक है ना इस पे जाओ यह देखो इसको चालू कर दो ठीके ना जींबोर्ड चालू हो गया अब उपर करो अभी नहीं हो रहा हम आपके क्या करें आठ्ट आपके आच्छा चलो यह हो गया ना यहां से बैक हो जाओ न मैंनेजमें पहले चालू कर देना इन दोनों को अधिक है चालू करने के बाद ना बैक आजाओ अब यहाँ पर सेट वाला करेंट इसको क्लिक करो बस भाई जी बोर्ड कर दो जी बोर्ड जी बोर्ड आपके फोन का नाम भी वह या कुछ और है तो आपको उपर वाला डाल दे चैटिं़ चैक कर सकता हूं लोगों जूख और आप Schmidt को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देना चैनल सब्सक्राइब कर देना गंटी बिटन दबादेना और कमेंट में लिख दो कीबोर्ड प्रब्लम खोल गया खताम ठीक है यह आपको टाटा बावाई आपको लिख देनी है कमेंट में आपको जाना है अब इसके अंदर मतलब मेरे चैनल के अंदर देखो या ट्रीक देखो फोन को टीवी में चलाएं और लोकेशन ट्रैक करें मुवाईल में सब्सक्राइब चड़ाएं याड इतने इंट्रेस्टिंग वीडियो है आप जाके देखो यार मजा आ झाल झाल